नमस्कार किसान भाइयों, किसान साथियों, सितंबर अक्टूबर का समय बिल्कुल पास है। कई मेरे किसान भाई सरसों प्लस गन्ने की तैयारी कर रहे हैं, अपने खेतों की जुताई उन्होंने शुरू कर दी है। लेकिन वही एक समस्या जो किसानों के सामने बार बार निकल के आ रही गन्ना बीज की, कोई तेरह दो सौ पैंतीस, कोई चौदह दो सौ एक, कोई पंद्रह जीरो तेईस, कई सारे बीज के विकल्प हैं, कहीं मिल पा रहे हैं, कहीं नहीं मिल पा रहे। उस स्थिति में अब किसान क्या करे और उन्हें मजबूरन जीरो दो सौ अड़तीस की ही बुआई करनी पड़ेगी। तो किसान साथियों, गन्ना बुआई करते समय अब सितंबर अक्टूबर में हमें जो सावधानी है थोड़ी सी, वो क्या रखने की आवश्यकता है जिससे हमारा जो गन्ना है वो रोगों से बच सके, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज्यादा बीमारियाँ आ चुकी हैं किसान भाइयों। और किसान साथियों, सबसे ज्यादा जो परेशान कर रही है वो किसानों को कर रही है फंगस, और उससे ज्यादा जो खेत के खेत बैठ रहे हैं वो कर रही है रेड रॉट। तो किसान भाइयों, जब भी अब हम गन्ना बुआई करें, जब तक हम जीरो दो सौ अड़तीस को बोएँ, इसकी बुआई के समय हमें बहुत अच्छे फंजीसाइड का इस्तेमाल करना चाहिए और इसका ट्रीटमेंट जरूर करना चाहिए बुआई के समय, तभी हमें एक अच्छा उत्पादन मिल पाएगा और हम इस गन्ने को बचा पाएँगे। किसान भाइयों, आज मैं आपको एक ऐसा फंजीसाइड बताऊँगा इस समय के लिए जो अब समय चला हुआ है। जिन किसान भाइयों के सामने रेड रॉट की समस्या आ रही कि भाई मेरा गन्ना तो कहीं कहीं से लाल पड़ने लगा है, मेरा गन्ना कहीं कहीं पे पीला पड़ने लगा है या गोब सूखने लगी है उसमें से, और अगर उसको फाड़ के देखते हैं तो लाल लाल निकलता है अंदर से, रेड रोट की समस्या शुरू होने वाली है खेत में आपके। क्योंकि किसान भाइयों, बरसात में ही रेड रोट की समस्या ज्यादा बनती है, क्योंकि इस समय जो इसका आ, मैं कहूँगा कि फंगस है जो इसकी, वो इस समय बहुत तेजी से एक्टिवेट होती है आर्द्रता में। तो किसान भाइयों, अगर आपके किसी भी खेत के कोने पे लाल लाल पत्तियाँ होनी स्टार्ट हो चुकी हैं तो आप इस पे बहुत अच्छे फंजीसाइड का इस्तेमाल करें जिससे आप इस गन्ने को रेड रोट से बचा सकें। किसान भाइयों, एक बार अगर रेड रोट फैलना स्टार्ट हो जाता है खेत में तो उसको रोकना बहुत ही मुश्किल रहता है। किसान साथियों, आज मैं बात कर रहा हूं सिजेंटा कंपनी के एम स्टार टॉप के बारे में। इसके अंदर दो साल्ट आते हैं, दोनों बहुत ही एडवांस, बहुत ही अचूक, बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट देते हैं रेड रोट पे। किसान साथियों, इसके अंदर एजिक्सोस्ट्रोबिन अठारह दशमलव दो परसेंट, डी फेनोकोनाजोल ग्यारह दशमलव चार परसेंट, ये दो साल्ट आते हैं।
ये दवाई प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों तरीके से काम करती है। अगर आप को लग रहा है कि मेरे खेत में पिछले वर्ष ये रेड रोट की समस्या आई थी तो मुझे पहले ही इसका इंतज़ाम करना चाहिए, तब भी आप इसको कर सकते हैं, ये बिल्कुल रोक देगी। और सबसे बड़ी बात यह है किसान भाइयों, अगर हम बीमारी आने से पहले ही दवाई करें तो अच्छा है। ये भी आपको एक चीज और मैं बता दूँ किसान भाइयों, अगर आपके आसपास के खेत में किसी में रेड रोट आई हुई है तो आप इस दवाई को बिल्कुल निश्चित रूप से इस्तेमाल करें, आपके खेत ये बिल्कुल बचा देगी। बीमारी लगने से पहले करें किसान भाइयों। क्यूरेटिव अगर आपकी आ, गन्ने के किसी क्षेत्र में ये बीमारी नजर आ रही, तुरंत इसका स्प्रे कर दीजिए। स्प्रे की मात्रा किसान भाइयों 200 ml प्रति एकड़ रहेगी। और एक चीज और मैं बताऊँ किसान भाइयों, इसका एक दूसरा लाभ इस समय पे और भी मिलेगा। जिन किसान भाइयों के खेत में पोका बोइंग बिल्कुल जाके नहीं दे रहा, समाप्त नहीं हो पा रहा, अगर एक दो स्प्रे भी लगा ली हल्की दवाइयों से नहीं जा पा रहा, आप इसको कर दीजिए। केवल 48 से बहत्तर घंटे के अंदर पोका बोइंग को पूर्ण रूप से ये दवाई समाप्त कर देगी। थोड़ी सी महँगी दवाई है। 200 ml का जो पैक आता है वो ग्यारह सौ उनचास, ग्यारह यानी साढ़े ग्यारह सौ के आसपास है। दस बीस रुपए ऊपर नीचे आपको ये दवाई मिल जाएगी किसान भाइयों। दो साल्ट हैं, दोनों ही बहुत एडवांस साल्ट हैं किसान भाइयों, एजिक्सोस्ट्रोबिन, डिफेनोकोनाजोल। तो किसान भाइयों इसका इस्तेमाल करिए अगर रेड रोट की समस्या आ रही। अब मैं अपनी वीडियो पे आता हूं। अगर आप अब गन्ना बुआई करेंगे किसान भाइयों, तो अगर आप बाहर भी ट्रीट नहीं करना चाह रहे, मान लीजिए किसी ड्राम में पानी भर के या किसी, तो किसान भाइयों कोई भी थाइफोनेट मिथाइल, कार्बेंडाजिम प्लस मैनकोजेब, आप एक किलो पाउडर लेके जब गन्ना बुआई करें तो उसको खाद में मिला दीजिए किसान भाइयों। हम थोड़ा बहुत खाद डालते ही हैं जब खूड में गन्ना बुआई करते हैं, तो जो नीचे से ही हम इसकी फंगस को दबा के चलेंगे। इसके जो आ, जीन्स है डीएनए में ही हम फंजीसाइड लगा देंगे पहले ही, तो किसान भाइयों बहुत कम चांस रहते हैं। एक तो जो हमारी आँखें गल जाती हैं उस पर भी, जमाव पे भी बहुत ज़्यादा असर आता है इस, इससे। और किसान भाइयों आगे आने वाले जो फंगस जनित रोग है उससे भी हम अपने गन्ने को बचा लेते हैं। तो किसान साथियों बुआई में बहुत अच्छे फंजीसाइड का इस्तेमाल करना, थाइफोनेट मिथाइल या कार्बेंडाजिम मैनकोजेब या टेबुकोनाजोल हारू के नाम से जो आता है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। किसान भाइयों मात्रा थोड़ी सी बढ़ा देते हैं, 500 ग्राम की जगह आप एक किलो पाउडर एक एकड़ खेत में इस्तेमाल करेंगे तो बहुत जबरदस्त रिजल्ट मिलेंगे। आप इनमें से दोनों दवाइयों का इस्तेमाल करिए जो मैंने अभी बताई है। अगर रेड रोट की समस्या आ रही तो इस समय पे, क्योंकि इस समय पे कई किसानों का फोन आया कि भाई रेड रोट खेत में नजर आ रही, लाल लाल सी पत्तियाँ हो रही, तो एमिस्टार टॉप रेड रोट के लिए बहुत ही जबरदस्त दवाई है। आने से पहले करिए, आपके आसपास अगर कहीं ये रोग नजर आ रहा तो आप जरूर इस दवाई का प्रयोग कर दीजिए किसान भाइयों, क्योंकि पहले ही करेंगे तो अच्छा है, नहीं तो जब रोग फैल जाएगा तो बहुत ही कम लाभ मिलेगा।
और बुआई करते समय गन्ने की जो किसान भाई अब सितंबर अक्टूबर में गन्ना लगा रहे हैं, वो निश्चित रूप से एक अच्छे फंजीसाइड और उसकी अच्छी मात्रा का ज़रूर ध्यान रखें। जब तक हम ज़ीरो दो सौ अड़तीस गन्ना बो रहे तब तक हमें ये चीज़ें बहुत ही ध्यानपूर्वक करनी पड़ेगी किसान साथियों। धन्यवाद।